जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, बीपीएससी की सेक्शन वाइज टेस्ट है ये। फुल history का टेस्ट हम लोग देखेंगे, इन एंशिएंट मिडीवल मॉडर्न, पूरा कंप्लीट test series है ये। अगर आप ये test series लेना चाहते हैं तो हमारे नंबरों पे कांटेक्ट करके ले सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार history की, ज्योग्राफी की, बीपीएससी की लिए बिहार स्पेशल की पूरी test series आपको मिल जाएगी एक ही जगह। 100 question updated latest and pattern के साथ सेक्शन वाइज टेस्ट मिलेगा, फुल लेंथ टेस्ट भी मिल जाएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। टेस्ट का तरीका होता है, टेस्ट लीजिए, आप सॉल्व करिए उसको, फिर अपना मिलाइए कितने आपके सही हो रहे हैं, कितने तुक्के मारे है ना, कौन से पोर्शन वीक हैं उनको फिर से पढ़िए, इसलिए टेस्ट को लगाया जाता है। तो चलिए कैसे प्रश्न आते हैं इसको देखते हैं। कालिदास ने कुमार संभवम नामक ग्रंथ में भगवान शिव की महिमा का गुणगान किया है। नंबर एक, राष्ट्रकूटों के समय में एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर निर्मित कराया गया था। तीसरा, सातवाहना शासकों द्वारा खजुराहो का प्रसिद्ध मंदिर कंदरिया महादेव मंदिर निर्मित कराया गया है। ठीक, इंग्लिश में अगर देखें तो Kalidas has praised the glory of Bhagwan Shiva in his book Kumar Sambhavam. The famous Kailash temple of Ellora was built during the time of Rashtrakutas और the famous Kandariya Mahadev temple Khajuraho was built by Satavahana ruler. ठीक है, इनमें से आपका कौन सा सही है आपको ये बताना है। ठीक, तो देखिए पहला और दूसरा ये तो बिल्कुल सही है कि कालिदास ने कुमार संभव लिखी है जिसमें भगवान शिव का महिमा गुणगान है और राष्ट्रकूट के समय पे एलोरा की प्रसिद्ध कैलाश मंदिर बना है। सातवाहना के टाइम में इस खजुराहो का प्रसिद्ध मंदिर नहीं बना था, ये बना था चंदेलास के टाइम में। किसके? चंदेल शासकों के टाइम में। ठीक है, तो ये सही होगा चंदेल शासक, यानी पहला दूसरा सही है, तीसरा गलत है। आप देखिए आपका सही हुआ या नहीं। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। उदयगिरी गुफा शिलालेख से पता चलता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के प्रधानमंत्री वीरसेन ने उदयगिरी पहाड़ी पर एक शैव गुफा का निर्माण कराया था। ठीक, दूसरा, चोल शासक राजाराज प्रथम ने तंजौर में राजा राजेश्वर मंदिर का निर्माण कराया था। तीसरा कह रहा है वैशाली बुद्ध काल का सबसे बड़ा तथा शक्तिशाली गणराज्य था। चौथा कह रहा है नागेश्वर द्वारा लिखित पुस्तक मिलिंद पनाहो में कृषि कर्म की आठ विभिन्न व्यवस्थाओं का वर्णन मिलता है। इंग्लिश में अगर देखें तो Udayagiri cave inscription reveals that Chandragupta second prime minister Veersen had built a Shaivite cave in Udayagiri hills. Chola ruler Raja Raja one had got the Rajeshwara temple built in Tanjore.
Vaishali was the largest and most popular republic of Buddha period. The book Milind Panha written by Nageshwar describe eight different stage of agricultural work. तो देखिए यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही है, चारों स्टेटमेंट सही है। नाग, नागेश्वर द्वारा लिखा मिलिंद पन्हा हो, वैशाली सबसे पावरफुल जो था रिपब्लिक था, और ये भी पहला दूसरा, चारों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाते हैं। ये एंशिएंट history से बेस्ड सवाल है ये, ठीक है। आप देखिए आपका सही हुआ या नहीं। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित ग्रंथों, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार मगध का पहला शक्तिशाली शासक बिंबिसार था, वह हर्यक राजवंश से संबंधित था, ठीक। दूसरा, बाणभट्ट के हर्ष चरित्र में मौर्यकालीन शासक बृहद्रथ का उल्लेख किया गया है। तीसरा, वैशाली के लिच्छवियों ने विश्व का पहला गणतंत्र स्थापित किया था, ठीक है। कौन सा सही है? According to Buddhist text the first powerful ruler of Magadh was Bimbisara, he was belong to Haryanka dynasty, ठीक, बिल्कुल सही है। Banabhatta Harshacharita mention the Mauryan ruler Brihadratha, जो बाणभट्ट ने हर्षचरित्र लिखी है उसमें मौर्यन रूलर बृहद्रथ की बात है, ठीक है। और Lichchhavis of Vaishali had establish world first republic, ये भी बिल्कुल सही है। तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाती हैं, यानी वन टू थ्री सही है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, चौथा प्रश्न क्या कह रहे हैं। अब निम्नलिखित कथनों पर विचार करके हमको सही बताना है कौन सा कथन सही होगा। भारत के सबसे पुराने सिक्के को आहत सिक्के या पंचमार्क सिक्के कहा जाता था, वे चांदी के बने होते थे, ठीक, नंबर एक। दूसरा, पुराणों के अनुसार मगध पर शासन करने वाला पहला राजवंश बृहद्रथ राजवंश था। दीर्घ निकाय के अनुसार गांधार नगर निर्माण की योजना वास्तुकार महागोविंद ने की थी। इंग्लिश में देखें तो the oldest coins of India were called punch marked coin, they were made of silver. दूसरा, according to Puranas the first dynasty to rule Magadh was the Brihadratha dynasty. तीसरा, according to Digha Nikaya the construction of Gandhar Nagar was planned by the architecture Mahagovinda. तो देखिए यहाँ पे पहला और दूसरा स्टेटमेंट तो सही है, ठीक है, क्योंकि महागोविंद ने किसकी स्थापना की थी, अगर आपने पढ़ा होगा, चंपा नगर जो था, चंपा नगर, ठीक है, महागोविंद के द्वारा चंपा नगर की स्थापना हुई थी। दीर्घकाय के अनुसार अगर देखें चंपा नगर, ना कि गांधार नगर, ठीक है, चंपा नगर की स्थापना करी थी महागोविंद ने। और बाकी दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाती है, यानी पहला दूसरा सही है, तीसरा गलत हो जाएगा। पांचवा देख लेते हैं, पांचवें में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना, कौन सा विकल्प सही है। गौतम बुद्ध के समय भारत के छह महानगरों में वज्जी भी शामिल है, नंबर एक। महाभारत में 200 जनपदों का उल्लेख किया गया है, नंबर दो। उत्तर बिहार के वर्तमान भागलपुर और मुंगेर जिले अंग महाजनपद के अंतर्गत आते थे, जिसकी राजधानी चंपा थी, ठीक है। और या उपयुक्त सभी। इंग्लिश में देखें, at the time of Gautam Buddha's Vajji was also included among the six metropolis of India.
200 Janapadas have been mention in the Mahabharata. The present day district of Bhagalpur and Munger in North Bihar used to come under the Ang Mahajanpad. Its capital was Champa. देखिए तीसरा स्टेटमेंट तो आपको पता है बिल्कुल सही है। अंग महाजनपद में क्या आती थी, जिसकी राजधानी चंपा थी, भागलपुर और मुंगेर आता था। और गौतम बुद्ध के समय भारत के छः महानगरों में वज्जी शामिल है, ये गलत है। इस टाइम जो छः महाजनपद थे वो कौन थे, पहली चीज़ मैं बता देता हूँ आपको लिख के। चंपा था आपका, साकेत है, श्रावस्ती था, चंपा, साकेत, श्रावस्ती है, कौशाम्बी था, ठीक है, राजगृह, राजगृह और वाराणसी, ये छः थे, ठीक है, जिसमें वज्जी कहीं से नहीं था, ठीक है। चंपा, साकेत, श्रावस्ती, कौशाम्बी, राजगृह, वाराणसी। महाभारत में 200 जनपद नहीं 250 जनपदों का उल्लेख हुआ है। कितने? 250 जनपद का उल्लेख हुआ है। तो ये आपको पकड़ना था पॉइंट। पहला दूसरा गलत है, तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। सिक्स देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करके बताना कौन सा कथन सही है। भक्ति का उल्लेख पहली बार श्वेताश्वर उपनिषद में किया गया है। The Bhakti has been mention for the first time in Shvetashvatara. क्या है? श्वेताश्वतर उपनिषद। अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र में 16 महाजनपदों का उल्लेख किया गया है। 16 Mahajanapada have been mention in Anguttara Nikaya and Bhagavati Sutra. जब हियान सांग ने नालंदा विहार का दौरा किया था तो उसका प्रमुख शीलभद्र था। When Hiuen Tsang visited Nalanda Vihar, its chief was Shilbhadra. Nagarjuna को बौद्ध धर्म का लूथर माना जाता है। Nagarjuna is considered the Luther of Buddhism. देखिए चारों स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएंगे, कोई गलत नहीं, ठीक है। भक्ति का जो पहला उल्लेख है वो श्वेताश्वतर उपनिषद में हुआ, अंगुत्तर निकाया और इसके हिसाब से 16 महाजनपद थे। हियान सांग ने नालंदा विहार का दौरा किया तो उसका प्रमुख शीलभद्र था, ये भी सही है। और नागार्जुन को बौद्ध धर्म का लूथर माना जाता है, ये भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलिए सेवन देख लेते हैं। सेवन्थ में भी आपको निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही बताना है कौन सा है। गया ताम्रपत्र में समुद्रगुप्त का उल्लेख किया गया है, ठीक है, गया ताम्रपत्र में। कनिष्क के रबतक अभिलेख में कौशाम्बी, पाटलिपुत्र और चंपा का उल्लेख है। काकत्या राजवंश महिला शासक रुद्रमा देवी से संबंधित है और दक्षिण भारत का प्रसिद्ध तकोलम का युद्ध चोल एवं राष्ट्रकूटों के मध्य हुआ है। इंग्लिश में देखें तो Samudragupta is mention in the Gaya copper plate. Kanishka Rabatak inscription mention Kausambi, Pataliputra and Champa. Kakatiya dynasty is associated with the female ruler Rudrama Devi. The famous battle of Takkolam of South India was fought between Cholas and Rashtrakuta. तो कौन सा स्टेटमेंट सही होगा इसमें? चारों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएंगे, ठीक है, कोई भी गलत इसमें नहीं है। चलिए अपने नेक्स्ट प्रश्न 8 पे चलते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन सा कथन सही है आपको ये बताना है। शक क्षत्रप काल में सोने और चांदी के सिक्कों का अनुपात वन इस टू पैंतीस था। मेरुतुंगा द्वारा लिखित पुस्तक प्रबंध चिंतामणि 14वीं शताब्दी के राजनीतिक और सांस्कृतिक जीवन के बारे में विवरण देती है। तीसरा, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ पर जहांगीर का शिलालेख पाया गया है। इंग्लिश में देख लेते हैं। The ratio of gold and silver coin in Shaka Kshatrapas period was one is to thirty five, ठीक। The book Prabandha Chintamani written by Merutunga give details about the political and cultural life of fourteen century.
Jahangir inscription has been found on the Prayag Prashasti pillar of Samudragupta. ठीक है, इनमें से कौन सा सही होगा ये आपको बताना है। देखिए इसमें तीनों सही हैं, कोई भी गलत इसमें नहीं होगा, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण सवाल नहीं है। आप देखिए आपका सही हो रहा है या नहीं, ठीक है, नहीं तो एंशिएंट history थोड़ा और पढ़िएगा। नौवां कह रहा है दक्षिण भारत का चोल राजवंश अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था। ऐहोल शिलालेख एक जैन कवि रवि कीर्ति द्वारा लिखा गया था और रोमन बस्तियां पुडुचेरी के अराकमेडु से प्राप्त हुई हैं। इंग्लिश में अगर देखें तो Chola dynasty of South India was famous for its naval power. Aihole inscription was written by a Jain poet Ravi Kirti. Roman settlement has been found from Arikamedu in Puducherry. ठीक है, तो इसमें भी कौन सा गलत है? कोई भी गलत नहीं, तीनों स्टेटमेंट इसकी सही हो जाएंगी। ठीक है, अरिकामेदु पुडुचेरी से हमें रोमन सेटलमेंट मिलता है और ऐहोल इंस्क्रिप्शन जो है जैन पोइट रवि कीर्ति ने लिखा है। चोला डायनेस्टी फेमस थी फॉर इट्स नेवल पावर, ये तीनों सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। टेंथ नंबर क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करके सही बताना है कौन सा कथन सही है। भूविज्ञानी रॉबर्ट ब्रूसफुट भारत में प्रागैतिहासिक काल के जनक थे। 1816 में जुगरसेन थॉमसन ने पाषाण युग, कांस्य युग और लौह युग का त्रिवर्गीय विभाजन किया था। बुद्ध के काल में भारत को जम्बू द्वीप भी कहा जाता था। इंग्लिश में देखें अगर, geologist Robert Robert Bruce Foote was the father of pre history in India. Second कह रहा है in 1816 Jugar Jurgensen Thomson Jurgensen Thomson had made three age division. ये जुगरसेन थॉमसन नहीं करा था, थॉमसन द्वारा stone age, bronze age, iron age का डिवीजन किसने करा? थॉमसन ने। During the time of Buddha India was popularly known as Jambudvipa. क्या बोलते थे? जम्बूद्वीप। ठीक है, तीनों स्टेटमेंट सही है, कोई भी इसमें गलत नहीं होगा। तो ये थे दोस्तों आज के बिहार के बीपीएससी के history के 10 टॉप क्वेश्चन। ये पूरी 100 क्वेश्चन की test series है, तो आप अगर ये परचेस करना चाहें तो लेके अटेम्प्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आप हम एक्सप्लेनेशन भी देते हैं, बाइलिंगुअल फॉर्म में एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा, है ना, जो आप सॉल्व करेंगे फिर आप देखिए कि क्या एक्सप्लेनेशन है इसका, तो कंप्लीट आपका रिवीजन हो जाएगा test series से, है ना। तो आप test series ले सकते हैं study for civil services से।